हाँ गाईज यार मैं तो पग गया यार टीवी देख देखके देख रहे हो गाईज यार आना मेरी ओफिस की सुबेश छुटी थी तो ना यार मैं पूरे दिन यार टीवी ही देख रहा था चलो अब टीवी बंद करती हैं मुझे ना गाईज यार बजार जाके थोड़ो तो चलो यार शिंचन और चोप को देखते हैं यह आखिरकार घर पे कर क्या रहे हैं और गाइज आपको पता है यार शिंचन ना अपने दोस्त टिलू के साथ घर पर टेंट लागा के रात को भार सोया था पता नहीं यार इन लोगों ने घर के बार एक टेंट लगा दिया है और वहीं पर रहते हैं यह पूरे दिन अब पता नहीं यह लोग इतने दिन तक यह ड्रामा करेंगे यह देखो यार वहीं पर खड़े हैं शिंचैन चोप ओ तिलू क्या कर रोग भे तुम सरे के सारे तो ना पैसे पैसो कर तो या क्या करेगा भे पहले तुछे पता ना और दिन में डाइपर में आ जाता है यार मेरे को तो समझ नहीं आता और तुम लोगों को पैसे चाहिए क्यों वैसे अब क्या लाने तुम्हें यार हमारे को नर्षन अपने वालेई तेंट के लिए थोड़ा से समंधने अंदर के लिए क्योंकि नीचे चिटाई भी चाहिए और या थोड़े बरतन लानी है है बरतन अबे तो तुम लोग अब घर पे खाना निखाओगे क्या अब बखलो यही पर टेंटिंग करेंगे ना अबे टेंटिंग नहीं कहते है अब पागलो उसको केंपिंग कहते है अब यहां वही यह तुम मद दो पैसे मैं तो जारो अपन पर निकले मेरी गुल्लक में अब तो ने टाइम से पैफे जोड़े और तो एक चटाई लाने के लिए प्रेंकलिन के घर पे यह काम खाली वही कर सकता है इन कामा में उसकी थोड़ी ज्यादा बात चीत है कहां है फ्रेंकलिन का गार अरे यही वाला तो है फ्रेंकलिन मेरे अरे यार चलो आपने बेटे के लिए रिमॉट कंट्रोल कार लेका है उन्हों वहीं पर रखवा दूंगा और ट्रक उसे दे दूंगा थोड़े बहुत पैसे बनेंगे विचार अपना बिजनस तो कर लेगा फ्रेंकलिन एक बार उपर तो आप फ्रेंकलिन कहां पे है अब गाइस यह लोग ना मेरे को कोई भी रैस निकरने देता लगता यार बिजली वाले तो नहीं आगे घर पे एक में डुकना अरे यह तो मेरा दोस्त है हाँ भाई मॉंटी क्या लें आज कैसे आनवत और यहां पर कैसे आ गया अरे मेरी बासन फ्रेंकलिन तुझे पता है हमने कल ठाने में कुस चोरों को पकड़ा था और वहां पर ना हमें यह ट्रक मिला है और एक रिमोट कंट्रोल कार मिली थी ट्रक तो मैं तेरे को गिफ्ट देने आया हूं क्यूंकि तेरी थोड़ी बात चीत है और तो मेरा दोस्त भी अच्छा तो यह ट्रक तो ले लिए बेग कवाड़ी वाले को पैसे बनेंगे रख लियो लेकिन तुझे मेरे काम करना पड़ेगा हां हां बोल बोल कर दूंगा यार तेरा काम यह तो बहुत पुराना ट्रक लगता है अरे मेरी बासन यह मैं अपने बेटे के लिए रिमोट कंट्रोल कार लेके आया हूं ठीक है इसको आज गाड़ी नहीं मिली ना तो वह मेरा यार जीना अराम कर देगा अच्छा ऐसी बात है क्या चल ठीक है यार कोई नहीं तू शाम को आयो और वह ले जाई हो और इस ट्रक को बेग दियो ना हो के गाइस अभी ना मैंने इसकी गाड़ी नीचे उतार के रख दिया है अरे भाई अराम से रखियो इसको समाल के ठीक है ना यह लोस सेंटर में नहीं मिलती मैंने बाहर से मंगाई थी मेरा दोस्त गया था दुबाई वहां से मंगाई है अच्छा दुबाई वाला में काम करते हैं तो यह ऐसे चोटे मोटे किफ देता रहता है लेकिन आज तो गाई से पूरा को पूरा ट्रक ही उठा के लिया आया मैं क्या सोच रहा हूं यार शोप इस वाले ट्रक को ना कवारी वाले को बेग देंगे और वहां से जो पैसे आएंगे ना पहले तो इसको मैंने ना अभी इसका मोंस्टर ट्रक भी उठा लिया जो रिमोट कंट्रूल का रहे हैं पहले इसको नीचे घर के अंदर रख्याता हूं अभे इसको रख्या वे समाल के कोई कोई लेना जाए अबे हाँ तो दिक्कत मतले अभी चलो काई जार मैंने इसको तो उठा लिया है अभी फटा फट पहले इसको रख्याते हैं उसके बाद ना जाए गाइस उपर वो ट्रक रखा है ना कवाडी वाला उस ट्रक को बेक के आएंगे और मैं कैसो तो यार यहां से तो कोई चौप लेके नहीं जाएगा अबे हाँ घर के अंदर से तो वैसे भी कोई लेके नहीं चला अभी जो ऊपर ट्रक है ना उसको भी बेक्यान है अब तो गर पे कोन रहेगा उसको टेंट को ख्याल अब टेंट में कौन सा सोना रखा उसका तेंट कोई नहीं लेके जाएगा तू आजा फटा पट से वैसे भी गाइस आभी तो कोई काम भी नहीं था और यहार मिला ना वह समान भी मैं बाद में लियांगा अभी फटा फट बैठते हैं और चली से इस वाले ट्रक को बेक्याते किसी कवाडी वाले को ओए आज ना चौप अब आरहों पे रूप बैठता हूं वे होके गाइस अभी फटा फट चलते हैं अब यहां पर किसी ने बताया था कि यहां पर ना एक कवाडी वाला है जो कि ना ऐसे पुरानी ट्रक बहुत ही अच्छे रिट पर खरी लेता है एक मिनट रगो किस से बात करूं औरे इन अंकल जी से बात करता हूं यार यही लगतने अंकल जी हैलो मेरी बात सुना अंकल जी और हां बच्चे बल क्या काम है तरगो को अरे कवाड़ा क्या तो खाली पड़ा है हम कुट्टे नहीं ख़लीते आरे नहीं नहीं वह बेकने के लिए बात है तो क्या ब्रक बेकना है फिर आरे ओ तर रहत पुराना लगता है इसको त तो बिटा तुम्हें इसके बाराजार पर देदूगा वाराजार अंकल जी पहुत कम है तो तुम बताओ कितने अरे अंकल कम से कम 20,000 तो तो चलो टीक है डील डन करते हैं यह लो मैंने तुम्हें पैसे कर दिये चलो अब तो यह ट्रक मेरा हो गया ना अब बढ़ी आ हो गया अब हमने तो बीफ जार में बेग दे ते हरे हां यार चौप सही कह रहा है गाइस जार बताओ हमें पढ़िया सा यार ट्रक भी बेग दिया और यार मेर को ना अंकल यहां पर पुरानी बाइक की मार्केट है और वह तो बीच के पास है यही पर पास में अच्छा ठीक है हम लोग ना भीच की साइट पे भी आ चुके हैं और यार वह बाइक वाले की जो दुकान में आपको बता रहा था ना वह इसी के अंदर है अब बढ़िया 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 बाइक के मिलेंगी चलो गाइस अभी फटा-फट से ना जली से यहां पर कौन से ल को बढ़िया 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 बुलट टो यहां पर 3-4 ख़डिया कों से वाली कह रहा है तू पिंक वाली देखना क्या पिंक वाली यह कितने की बड़ेगी यह तो 25 बड़ेगी आपको 25 की और कौन सा मोडल है यह है 2004 का मतलब 20 साल पुरानी बाइक है कि अब क्या करें चलो ठीक है लो अंकल जी मैं आपको कर देता हूं फिर 20 कर लो ना अच्छा चलो ठीक है 2020 का टाइम है बोनी का कर दो 20,000 कर दो चलो गाइजार 20 में हमने वो ट्रगबे का और 20 में हमें काड़ी मिल ठीक है अंकल जी कर दिये अरे ठीक है ले जाओ अब कल्वे यह तब बढ़िया डील है अब हां यार सही कह रहा है गाइजार देख रहो हमने कित अब कल्वे सही करता भरे बहुत ही बड़ी है यह हां हां सही क्या रहू ना चलो यार अबी फटा फट घर चलते है शिंचन और छो उसको भी दिखाते हैं टिल्लु यह वाली बाइक अब चल चल तल और चल भर जो बहुत अब आगया गर पर यार पतानी कौन सा टेट यहां पर रिमोट कंट्रोल काड़ी भी खरी है लगता है यार शिंचन अपने लिए एक नई वाली काड़ी लेके आ गया है उसने तो मेरे को बताया भी नहीं है लगता है सारे के सारे भार गई है अरे यार ऐसा करूं के यह ट्रक को लेके घर चलता हूं यार बाद में यार मैं तो इंडिया से बहुत प्यार करता हूं आप भी करते हो तो फटाफट कमेंट में जाके यस लिको और वीडियो को लाइक कर दो अरे यार ऐसा करता हूं फटाफट इसे लेके चलता हूं दस कदम लेटल जिंगम वो भी तो मेरे खिलोने लेता है शिंचन का बच्च की अरे चलती है आए इस तो इसमें कितनी ज्यादा पावर है यार मतलब यार बार की कंट्री की जब लाती है यार भूत अरे भारी खड़ा है अरे यार लगता है गाइस यह तो यार वो मेरा दोस्त भी आ गया एक मिन्टर को हाँ भाई मॉंटी आ गया तू आपिस अब यार शिंचन तू कब आया यह मैं तो आगया तो यह मॉंटी अंकल कॉंसी गाड़ी मांग रही है है गाड़ी अच्छा वो ट चैन मैंने अपनी आखों के सामने चोप के घर के साथ में ट्रक रखा है अब यार तुझे कुछ मिलता है यार पिंद फ्रेंकलिन जल्दी लादो आए मैं लेट हो रहा हूं बहुत जादा मुझे घर भी जाना है तुझे पता है मेरा बच्चा मेरे कान खा जाएगा मैंने कुछ ट्रैंक्लिन क्या मजाक चल रहा है अरे तू पागले क्या Franklin मजाक नहीं कर रहा मेरा ट्रक मुझे वापिस चाहिए मुझे नहीं पता मेरा बच्चा मेरी जान खा जाएगा मैं क्या लेकर जाओ उसके लिए आप यार मैं क्या करूँ मैंने उसको यहीं रखा था लगता यार तेरा वो ट्रक चोरी हो गया है पागले क्या तू तेरे इतने बड़े घर में से खाली मेरा ट्रक चोरी हुआ है पागले क्या तू मेरे को नहीं पता मेरा ट्रक दे अब यार शिंचन मैं क्या करूँ और यार भाई मैंने ट्रक यहीं रखा था सची में अरे लगता है तो ऐसे नहीं मानेगा वह जो बाइक ल में तरह नंबर भी ब्लोक करूंगा आरे सुन तो ले मॉंटी अरे बैस की टांग बता मैंने इसको एक ट्रक भी गिफ्ट किया फिर भी इसने मेरे वो ट्रक मूर्श रहार सी ट्रक चोरी करवा दिया इसकी बैस की चल मैंनी दूंगा तुझे यह बाइक अब में रखूंगा इसकी टांग तेरी शियर रैंकलिन के बच्चे हैं अब बाई शिंचैन यह क्या हो गया यार मैं इतनी मेहनत करके उस ट्रक को बेख यार वो मेरी बाइक भी ले गया अब अब क्या करें यार अब तो हम कुछ कर भी नहीं सकते चौप अब अब कल्वे अब तो यार मारे कोड़ी देर पहले आके नहीं देख सकता है क्या पता नहीं का इस ट्रक को कौन ले क्या आपको पता है तो फड़ा फट कॉमेंट्स में जा के बताओ यार अब यार मेरा तो गाइस मूड बहुत खराब हो रहा है शिंचन मैं जा रहा हूं सोने के लिए मेरे को छेडियों मत कलाओ मेरा पूरा-चर नोटों से भर चुका है जहां पैर रहा हूं वहांपर नोटों सकता और छॉय पंट क्या हो रहा है ऑब इन लोगों की टेंशन भी तोर करूंगा मेरा नाम है बेपी अगर सलो मेरी पास सुलो तम सब की सब कि सब तुमारा नाम Shift a दो मैंने कितना समय प्रेफद या और यह कौलल बै कुला नाम Уई नाम थे रहा यार औरे परे गडल बहुत लग रहा है यह तो इस का अरे भाइब दुनिया का लगता भी नहीं कोन है तु कहां से आया है तुम्हें पता है मुझे यह भी पता है कि तुम्हारे साथ बहुत पुरा हुआ इसलिए मैं तुम्हें बुरी बुरी जायमों की क्या बुरी बुरी जायमों अबे क्या बोल रहा है बे शिंचान ये ओ ये फैक बे लगते है वो अपनी भाषा में बात कर रहा है हमार से अपनी भाषा में गाईस कोनशी शक्ती कैफी शक्ती हाँ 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 जब भी लो सेंटोस में किसी के साथ बुरा होता है तो मैं उसकी मदद करने आता हूँ मुझे गोड़ने भीज़ए हाँ गोड़ने भीज़ए अच्छा मतलब जब भी लो सेंटोस में किसी के साथ बुरा होता है तो तुम उसकी मदद करते हो अब कल वे फिर तो ये तेरी मदद भी करेगा अब भाई कर तो रहा है ये मेरी मदद गाइस इसने मेरे पूरे बैडरूम को नोटों से भर दिया है बस यही नहीं मैं तुम्हे अपनी शक्ती भी दूँगा क्योंकि तुम्हारे साथ बहुत बुरा हुआ क्योंसी शक्ती कैफी शक्ती अब से तुम जो बोलो के वह सच हो जाएगा ठीके शिंचें फ्रैंक लिन चौप मेरी सक्टि अपने हापी तुमारी से चली जाएगी क्या अगर मैं साइब कर दो बॉड़ी पे चली जाएगी और मैं जो जो बोलूंगा वह सच होएगा हाँ पिल्कुल सही चलो बाइबाइब अरे पाप्रे गाइस वो तो उड़ गया यार ओ यह फैट में वो तो उड़ के भग गया यार का गया वो अब वो कल्वे असे कर सो सकता है अबे मुझे क्या पता गाइस यार एक सेकिन मेरे घर में आर कितने सारे नोट्स आ गए अबे वो तो यह कह रहे था ना कि मैं जो सोचोंगा सच होएगा एक में रुको गाइस मैं सोचता हूं यहां पर बहुत सब्सक्राइब और गोल्ड आ जाए येलो बे अब कल्वे यह देखा गया अरे वो आप्रे यह कैस हो गया मतलब गाइस आर मैं तो जो सची में जो बोला या सोचता हूं ना वो तो गाइस लिटरली में मेरी आखों के सामने आ जाता है अब शिंचैन यह तो बहुत ही कमाल की पावर है औरे वाओ मतलब काईजार वो जो बेबी योड़ा है उसने तो मुझे बहुत ही दगड़ी ओपी शक्ति दिया अभी गाइस चलो फटा-फट से जिस चीज की मेरे को नीड़ा ना वो फटा-फट मांग लेते अपनी शक्तियों से अब आकल हुए मांग ले मांग ले अब हारुचा चलो आओ यार शिंचैन चौप फटा-फट मुझे बताओ क्या-क्या मांग ने है और यार देख रहे हो मैंने शिंचैन चौप ने क्या- इस पोर्चे और गाइस पर्सनल हेलिकोप्टर पता नहीं क्या-क्या चीजे मांग लिया अब इना मैं आपको सारी की सारी चीजे ना ड्रोन से दिखाऊंगा क्योंकि यार हमने एक ड्रोन भी मांगा पता नहीं कौन सी कंपनी का है यह देखो गाइस और आप हमारे पूरे क कर देना चैनल में ने है तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर देना बाकी काईस अगर आपको ऐसी वीडियो तो चीए तो फटा फट कॉमेंट्स में जाके बताना बाकी मैं शीन चंचोप मिलेंगे आपसे ऐसी अगली ओपी वीडियो में जब तक के लिए गुड़ बा लाग गे गजहे लाग बात